आज हम लोग सर्कुलर motion से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस को सोल्व करेंगे, है ना। तो पहला जो एग्जाम्पल है ये देखेंगे JEE mains दो हज़ार उन्नीस में पूछा गया था। ये बहुत ही सिंपल सा एग्जाम्पल है, आपने कई बार क्वेश्चन ऐसा किया होगा। मेरे वीडियो लेक्चर में उसके लिए फार्मूला भी डिराइव कराया हुआ है कि अगर कोई पार्टिकल सर्कुलर motion कर रहा है तो जब किसी एंगल से वो घूमता है, है ना, जब किसी एंगल से रोटेट करता है सर्कुलर पाथ पर, तो उसकी वेलोसिटी में चेंज कितना आता है, उसकी चेंज इन वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड कितना होता है। उसके लिए एक फार्मूला डिराइव करवाया था, वो आता है two v sine theta by two. Theta क्या है? जितने एंगल से वो रोटेट करता है। उस फार्मूले को मैं एक बार फिर से यहाँ पर डिराइव कराऊंगा, है ना, ताकि आपको वो फार्मूला याद रहे। तो ये क्वेश्चन कह रहा है particle is moving along a circular path with constant speed of ten metre per second. What is the magnitude of change in velocity of the particle when it moves through an angle of sixty degree around the center of circle. तो इस पर्टिकुलर क्वेश्चन में सिक्सटी डिग्री से घुमाया गया है, है ना। हम लोग जनरल केस पहले ड्राइव कर लेते हैं। मैं ऐसा मान लेता हूँ कि पहले जो पार्टिकल है वो यहाँ पर है, तो इसकी वेलोसिटी, हालांकि वेलोसिटी इसका जो है वो वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड कांस्टेंट है, केवल डायरेक्शन बदल रहा है, और इसीलिए मैं इसको we one लिखता हूँ, मैग्नीट्यूड सेम है। कुछ देर बाद ये जो पार्टिकल है वो यहाँ आ गया, है ना, इसकी वेलोसिटी का डायरेक्शन चेंज हो गया, इसलिए मैं डिफरेंट वेलोसिटी कह रहा हूँ, हालांकि मैग्नीट्यूड अभी भी सेम रहेगा। तो इसको ऐसे मिला देते हैं। अगर ये एंगल थीटा है तो ये वाला जो एंगल है ये भी थीटा आता है। कैसे देखेंगे, ये नाइन्टी है तो ये भी नाइन्टी है, क्योंकि ये टेंजेंट है और ये रेडियस है, है ना। तो यहाँ पर एक क्वाड्रेंगल बन रहा है फोर साइड्स के, तो ये थीटा है, तो ये जो एंगल है एक्चुअली में होना चाहिए pi minus theta, one eighty minus theta, क्योंकि चारों एंगल का सम जो है वो थ्री सिक्सटी होना है। अगर ये पाई माइनस थीटा है तो फिर ये थीटा होना चाहिए, क्योंकि ये लाइन सीधा जा रहा है, है ना। तो इन दोनों का सम पाई होना चाहिए, वन एटी डिग्री होना चाहिए। अगर ये पाई माइनस थीटा है तो ये थीटा हो जाएगा, है ना। तो यहाँ पर दो वेलोसिटी है, जो we one है इसको मैं थोड़ा आगे खिसका देता हूँ ऐसे, ये we one है और ये we to है। हमें फाइंड करना है v two minus v one, इसको मैं लिख सकता हूँ v two plus negative of v one, है ना। मतलब ये जो we to है, we to को मैं ऐसे दिखा देता हूँ, ये we to है और जो माइनस we one है वो we one के जस्ट अपोजिट होगा, डायरेक्शन उसका अभी भी वही रहेगा, है ना, जो we one है बिल्कुल ऐसे था ना, इसके जस्ट ऑपोजिट में कर देता हूँ, इसको माइनस we one कहेंगे, है ना। तो अब ये जो एंगल था ये एंगल था थीटा, तो इनके बीच का जो एंगल आएगा ये आएगा पाई माइनस थीटा। तो हमें we to और माइनस we one का रिजल्टेंट निकालना है। हालांकि दोनों का मैग्नीट्यूड जो है, इसका मैग्नीट्यूड भी v है, इसका मैग्नीट्यूड भी v है, है ना। तो हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर इन दोनों के बीच का जो रिजल्टेंट होगा उसको फाइंड करना है। इसका और इसका रिजल्टेंट जो होगा वही V two minus V one आएगा। रिजल्टेंट का मतलब होता है दो वेक्टर का जो सम होता है, सम का जो वैल्यू है, सम वेक्टर जो है उसका मैग्नीट्यूड को रिजल्टेंट वेक्टर कहते हैं। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि ये v है, ये भी v है, दोनों के बीच का एंगल पाई माइनस थीटा है। तो v two minus V one का मैग्नीट्यूड है ना, इसका जो मैग्नीट्यूड होगा वो आ जा एक्चुअली में ये होता है v one square plus v two square plus two v one v two cos theta का रूट होता है। यहाँ पर थीटा के जगह पर हम लोग पाई माइनस थीटा रखेंगे, ठीक। We one we to दोनों का मैग्नीट्यूड इक्वल है, तो मैं क्या रखूँगा यहाँ पर, यहाँ पर रखूँगा v square v square plus two v square cos pi minus theta जो होता है वो एक्चुअली में माइनस कॉस थीटा हो जाता है, है ना। तो देखेंगे ये भी टू we square है और ये भी टू we square है, तो यहाँ पर टू we square common लेंगे तो आएगा वन माइनस कॉस थीटा, तो टू we यहाँ पर टू we square है, है ना, टू we square है और वन माइनस कॉस थीटा को मैं लिख सकता हूँ यहाँ पर two sine square theta by two, है ना। जब इसका रूट निकालेंगे तो देखेंगे ये टू जो है ये दो बार आया है, तो रूट के बाहर करेंगे तो एक बार आ जाएगा। अच्छा we square है तो ये v हो जाएगा, यहाँ sine square theta by two है तो ये साइन थीटा बाई टू हो जाएगा। ये फॉर्मूला आपको हमेशा याद रखना चाहिए, ये बार बार काम में आता है स्पेशली सर्कुलर motion में। तो चेंज इन वेलोसिटी का जो मैग्नीट्यूड होता है वो आता है two v sine theta by two. यहाँ पर v जो है ये कांस्टेंट स्पीड है और थीटा जो है जितना एंगल से रोटेट किया है पार्टिकल, है ना। तो इस क्वेश्चन में ये जो v है, v का वैल्यू आप देखेंगे बताया गया है टेन मीटर पर सेकेंड, और जो थीटा है, थीटा का वैल्यू बताया गया है सिक्सटी डिग्री, तो मैं रखूँगा sine sixty degree divided by two, तो ये हो गया ट्वेंटी, साइन थर्टी डिग्री जो कि वन बाई टू होता है, तो ये आ गया टेन मीटर पर सेकेंड, है ना। तो ये क्या आया, चेंज इन वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड। तो ऑप्शन में देखेंगे ना, ऑप्शन बी जो है वो exactly ten metre per second यहाँ पर दिया हुआ है।